नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रदीप आजाद। हिंदुस्तान में पिछले करीब सात दिनों में दो राज्य काफी चर्चाओं में रहे, उत्तर प्रदेश और Rajasthan. लेकिन ऐसा नहीं कि चर्चाएं खत्म हो गई हों, अभी भी है और तेजी से। और खास बात यह कि ये चर्चाएं शुरू भी नेताओं ने की थी और अभी भी नेता ही जारी रखे हुए हैं। अब वाकया हुआ लखीमपुर खीरी का, जहां टायरों के नीचे पांच की और फिर पिटाई के बाद तीन की, यानी करीब आठ लोगों की जिंदगियां चली गई। जमकर सियासत जो आज भी जारी है। जाहिर है होती भी क्यों ना, आखिरकार मंत्री जी के बेटे को आरोपी माना गया था, जिसे पुलिस ने गिरफ्तार भी कर लिया। और दूसरी पार्टियों के अलावा कांग्रेस ने इस मामले को जमकर भुनाया। इस पर भी पूरी चर्चा करेंगे, लेकिन पहले बात Rajasthan की, यानी यूपी के बाद नाम Rajasthan का, जहां चार दिन पहले एक युवक की पीट पीट कर हत्या कर दी गई। अब यहां सवाल यह नहीं कि हत्या क्यों की गई, लेकिन हां, पीट पीट कर कुछ लोगों ने एक दलित युवक को मार दिया। घटना की वीडियो भी बहुत वायरल हुए और नेशनल टीवी चैनल्स पर भी काफी छाए रहे। तो ये हुई बात दोनों घटनाओं की। दरअसल हम यहां बात तफसील से करेंगे और शुरुआत से करेंगे, बस आप मेरे साथ जुड़े रहिए। कहानी लखीमपुर की, जहां राह चलते कुछ लोगों को गाड़ी से कुचल दिया गया। मामला सामने आया तो कांग्रेस पार्टी सड़कों पर आ गई। जाहिर है यूपी में योगी जी की चलती है तो कांग्रेस को मौका मिल गया। अब फिर चाहे Rahul Gandhi हो, Priyanka Gandhi हो, Sachin Pilot हो, पंजाब सीएम हो या फिर सीएम बघेल साहब हो, और दूसरे भी कई छोटे बड़े नेता, सभी सड़कों पर थे। पुलिस की मजबूरी थी तो नेताओं को डिटेन भी किया गया, हिरासत में भी ले लिया गया और गिरफ्तार भी किया गया। कांग्रेस ने जमकर हल्ला बोला और सबसे बड़ी बात कि जब ऊपर से ग्रीन सिग्नल मिला तो Rajasthan के पूर्व डिप्टी सीएम Sachin Pilot ने भी अपना टोंक दौरा रद्द कर लखीमपुर की तरफ दौड़ लगा दी। लेकिन ये मारे गए लोगों के परिजनों को गले नहीं लगा सके, क्योंकि इन्हें पहले ही हिरासत में ले लिया गया था और अगले दिन रिहा किया गया था। खैर, कांग्रेस का हल्ला आज भी जारी है। आज देखिए, देश में कांग्रेस नेता तीन घंटे तक मुंह पर पट्टी बांधे रहे। ऊपर से कहा गया था तो तीन घंटे का मौन व्रत रखा गया, जो वाकई किसी भी नेता के लिए बड़ा मुश्किल वाला काम है। कोई नेता कुछ नहीं बोला। अब चुप तो भाजपा वाले भी रहे। आखिर लखीमपुर मामले पर वो बोले भी तो क्या? यूपी में सरकार उनकी, तो बयान भी सोच समझकर ही देना था, जो चल रहे हैं, और बस कांग्रेस पर ही राजनीति करने का दोष मढ़ते रहे। यानी कहने का मतलब यह कि कांग्रेस ने भाजपा को जमकर आड़े हाथ लिया।
अब मौका था और दस्तूर भी था, तो पीछे भी कैसे रहते। चलिए अब यूपी से निकलकर Rajasthan आते हैं, जिक्र कर लेते हैं उस घटना का जिसमें हनुमानगढ़ में एक दलित युवक को कुछ लोग पीट पीट कर मौत की नींद सुला देते हैं। शोर मचा तो पुलिस ने पांच आरोपियों पर शिकंजा कस दिया। एक नाबालिग है, उसे निरुद्ध किया गया, चार लोगों को पकड़ा गया। पुलिस का काम हो गया, लेकिन सियासत का काम अभी अधूरा रह गया। अब यूपी मामले में परेशान भाजपा को मौका मिल गया और फिर भाजपा के कमान से तीर निकलने शुरू हो गए, लेकिन केवल सोशल मीडिया के जरिए। हालात ये कि Rajasthan की विपक्षी पार्टी के नेता पीड़ितों का हाल जानने भी नहीं पहुंचे। बस Twitter के जरिए बयान परोसो, लाइक हासिल करो और शांत रहो। चलिए मान भी लिया जाए कि सूबे में विपक्ष ज्यादा मजबूत नहीं, कोई बात नहीं, लेकिन जनाब जिनकी सरकार है उनके नेता या मंत्री तो वहां तक पहुंच ही सकते थे। जो पायलट साहब अपना दौरा कैंसिल कर लखीमपुर तक जा रहे थे, वो हनुमानगढ़ तक नहीं पहुंच सके। जो गहलोत साहब चुनावी सभाओं को संबोधित करने वल्लभनगर और धरियावद जा सकते थे, वो भी नहीं पहुंचे। चलिए मुखिया जी को छोड़ भी दिया जाए, बात उनकी भी कर लेते हैं जो करीब 500 किलोमीटर यानी भरतपुर से लखीमपुर तक पैदल यात्रा का दावा कर रहे थे, यानी पीसीसी चीफ डोटासरा साहब, वो अपनी गाड़ी से भी हनुमानगढ़ तक नहीं पहुंच सके। यूपी में ही क्या, हिंदुस्तान में दलितों के लिए लड़ने वाली मायावती जी भी केवल बयानों में ही आगे रही, लेकिन Rajasthan की तरफ उन्होंने भी रुख नहीं किया। चार दिन पहले तक जहां प्रियंका और Rahul Gandhi लखीमपुर की तरफ दौड़ लगा रहे थे, यहां वो तो क्या उनके नुमाइंदे भी नहीं पहुंचे। साहब यही सियासत है। अब चाहे लखीमपुर का आरोपी पुलिस रिमांड पर हो या आने वाले वक्त में उनके मंत्री पिता की कुर्सी चली जाए, जो भी हो, लेकिन सवाल यही, सुबह कुछ कहने वाले शाम को आखिर पलट क्यों जाते हैं? आखिर वो दलित युवक भी तो किसी का बेटा था और आंसू तो हर आंख में होते हैं। खैर सोचिए आप, और किसी ने ठीक ही कहा है कि कितने चेहरे लगे हैं चेहरों पर, कितने चेहरे लगे हैं चेहरों पर, क्या हकीकत है और सियासत क्या। नमस्कार।